तो फिर से आ चुकी है वही खुशी की लहर, वही खुशी की बहार। सबके चेहरों पे मुस्कान फिर से आ चुकी है दोस्तों। आप लोग सही सुन रहे हैं कि फिर से आई खुशी। तो ये खुशी देखने के लिए आप मेरे video को छोड़ के मत भागिएगा, पूरा video अंत तक देखिएगा कि कौन सी खुशी आई है जो कि हमारी पूरी यूट्यूब फैमिली झूम उठी है। तो हेलो दोस्तों, जय सिया राम। मैं आप सबकी निशा आप सबका स्वागत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आप सब स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अच्छे से रहें। माता रानी से यही विनती, यही प्रार्थना है कि आप लोग जहाँ रहें स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अच्छे रहें। और जितने लोग हमारी ये video देख रहे हैं, माता रानी उनकी ज़िंदगी में कभी दुख लाए ही ना। जहाँ पे रहें वो बिल्कुल खुश रहें, संतुष्ट रहें और अच्छे से रहें। तो दोस्तों आप लोग को हमारी ये बात कैसी लगी, हम जो video बना रहे हैं कैसे लगती है आप लोगों को, आप लोग कमेंट में ज़रूर अपनी राय दीजिएगा। तो हाँ दोस्तों, जैसे कि आप लोग सुने कि खुशी की लहर चल चुकी है यूट्यूब चैनल पे, तो दोस्तों सही सुन रहे हैं। तो कल मिस्टर बिष्णु राज चौहान की तारीख थी, जो कि अपने तारीख पे मिस्टर बिष्णु राज चौहान आए हुए थे और काफ़ी लोग मिलने भी गए थे दोस्तों। यहाँ तक कि मालती के पापा दीपचंद चौहान भी मिलने गए थे। काफ़ी लोग दोस्तों गए थे मिलने के लिए और बहुत कोशिश किए लोग कि उनकी जमानत रद्द हो जाए, रद्द हो जाए और जमानत ना हो, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ दोस्तों। और आने वाले 12 तारीख को, यही दोस्तों 12 अप्रैल को, दो ही चार दिन बचे हैं, दो दिन बचे हैं दोस्तों, कि मिस्टर बिष्णु राज चौहान क्या होने वाला है बेल, और बहुत जल्द वो आने वाले हैं अपने फैमिली के बीच में, अपने बच्चे के बीच में दोस्तों। तो आप लोग भी भगवान से प्रे करिए कि बहुत जल्द मिस्टर बिष्णु राज चौहान जेल से बाहर आ जाएं, क्योंकि दोस्तों एक बच्चा है उनका जो कि एक बाप के लिए तड़प रहा, एक माँ के लिए तड़प रहा। तो माँ का प्यार तो उसे नहीं मिल सकता, वो दुनिया में ही नहीं है। तो बाप है जिंदा दोस्तों, तो बाप के प्यार से वो बच्चा वंचित क्यों रहे? आप लोग बताइए कि क्यों बच्चा वंचित रहे बाप के प्यार से। तो जब भगवान से हम लोग प्रार्थना करेंगे, नवरात्रि भी चल रही है, तो भगवान का आशीर्वाद जरूर लगेगा और मिस्टर बिष्णु राज चौहान जेल से बाहर आएंगे, अपने बच्चे में आएंगे, अपने माँ के पास आएंगे दोस्तों। उनकी माँ भी बहुत रोती हैं अपने बेटे के लिए, अपने पोते युवराज के लिए बहुत रोती हैं। तो हम लोग मिल करके प्रे करते हैं कि बहुत जल्द मिस्टर बिष्णु राज चौहान जेल से बाहर आ जाएं, अपने बच्चे के लिए जेल से बाहर आ जाएं।
और रही बात मालती की न्याय की, तो दोस्तों मालती को न्याय भी मिलना जरूरी है। और रही बात दोस्तों, एक बाबा आए हैं चैनल पे इस समय, नए नए आए हैं, तो बोल रहे हैं कि मालती न्याय मांग रही है और मालती हमें साक्षात मिली थी और बोल रही थी बाबा हमें न्याय दिलवाइए। तो वैसे भी अब कोर्ट कचहरी की क्या ज़रूरत है, अब तो बाबा भी पता लगा लेंगे कि मालती को कौन मारा था। तो बाबा को भी पता लगा के बता देना चाहिए कि मालती को कौन मारा था, विष्णु निर्दोष है कि नहीं निर्दोष है। अब तो बाबा खुद ही जान जाए, जानते होंगे कि कौन निर्दोष है, तो उन्हें भी कोर्ट में साबित किया जाए और बाबा खुद ही बता देंगे। तो इतना प्रशासन को परेशान होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है कि प्रशासन इतना परेशान हो कि मालती को कौन मारा था मारा था। रही बात न्याय की, तो मालती को न्याय मिलना ही चाहिए दोस्तों, क्योंकि बात एक औरत की है, बात एक लड़की की है। कोई भी लड़की के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए जैसे कि मालती के साथ हुआ है दोस्तों, ऐसा किसी के साथ ना हो। तो दोस्तों मैं अपनी video यहीं पर बंद करती हूँ, फिर मिलते हैं किसी दूसरे video में, फिर कोई नई सोच नई बात के साथ, क्या यूट्यूब पे चल रहा है क्या नहीं चल रहा लेकर के आप सबके बीच में दोबारा आऊँगी। तब तक इसी video से आप लोग अपना काम चला लेना और मेरा ये video देखना अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि निशा आपकी video कैसे लगती है। बंद करते हैं अपनी video दोस्तों, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।